आज के वीडियो में जानेंगे माइक्रोसॉफ्ट Word 2010 के होम टैब के फॉन्ट ब्लॉक में कुछ ऑप्शंस के बारे में, जैसे text effect, text highlight colour, font colour, clear formatting, change case इत्यादि ऑप्शंस के बारे में। हमारे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले वीडियो की जानकारी के लिए बेल आइकन प्रेस करें। अपना माइक्रोसॉफ्ट Word 2010 ओपन है। इसके अंदर होम टैब के अंदर अपन आज बात करेंगे फॉन्ट ब्लॉक के कुछ ऑप्शंस के बारे में, जिसमें पहला ऑप्शन है Text Effect. Text Effect क्या काम में आता है? जैसे मैंने एक नाम लिखा वन Click Institute, इसमें कलर करना हो, इसको डिज़ाइन करना हो, वो डिज़ाइन करने के लिए तथा इस वर्ड्स के अंदर इफेक्ट डालने के लिए ये ऑप्शन काम में आता है, जिसका नाम है Text Effect. कैसे करेंगे? सबसे पहले इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के लिए क्या करेंगे, माउस का लेफ्ट बटन दबाए रखना है और इसको ड्रॉ कर देना है। ये सेलेक्ट हो गया। सेलेक्ट होने के बाद आते हैं Text Effect के ऊपर। इसके अंदर देखिए पास में एक एरो है, इस एरो के ऊपर अपने को क्लिक कर देना है। ये कुछ एक डिज़ाइन है, किसी भी एक डिज़ाइन के ऊपर अपने को क्लिक कर देना है, वो उस डिज़ाइन में कन्वर्ट हो जाता है। देखिए मैं थोड़ा सा इस वर्ड को बड़ा कर देता हूँ। बड़ा करने के लिए पीछे वाले वीडियो में बताया था कि सेलेक्ट करेंगे और ग्रो फॉन्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, बड़ा हो जाता है। ये वर्ड जैसे अपना बड़ा हो गया। अपने को दूसरा इफेक्ट चेंज करना हो तो वापस सेलेक्ट करेंगे, क्लिक करेंगे और ये जैसे जैसे अपन जो अपने को अच्छा लगता है उसके ऊपर क्लिक करेंगे, जो आपको लगाना है इसमें इफेक्ट है उस इफेक्ट के ऊपर जैसे ही अपन क्लिक करेंगे इफेक्ट लग जाता है। दोबारा सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके नीचे कुछ एक और ऑप्शन है, जैसे आउटलाइन, शैडो, रिफ्लेक्शन, ग्लो। तो सबसे पहले आउटलाइन की बात कर लेते हैं। आउटलाइन क्या काम में आता है, जैसे वर्ड है, इस वर्ड के देखो बाहर की तरफ बॉर्डर पे जो कलर है वो कलर अपने को चेंज करना हो तो वो कैसे करेंगे। सबसे पहले इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, वर्ड सेलेक्ट हो गया। वापस वहीं पे आते हैं Text Effect के ऊपर क्लिक किया और आउटलाइन के ऊपर क्लिक कर देते हैं। अब देखिए इसके अंदर कौन सा कलर करना है उस हिसाब से इसके ऊपर अपन क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। कौन सा कलर लगाना चाहते हो वो कलर के ऊपर जैसे अपन क्लिक करेंगे वो उस कलर में कन्वर्ट हो जाता है।
अब इस वर्ड को जैसे रेड किया आपने, इसको चेंज करना हो, चेंज करने के लिए क्या करेंगे, दोबारा इसको सेलेक्ट करेंगे, वापस आएंगे, आउटलाइन के ऊपर आएंगे, जैसे ब्लैक कर लेते हैं, ब्लैक के ऊपर क्लिक करेंगे, देखिए ब्लैक में कन्वर्ट हो गया। अब देखिए वापस आते हैं वहीं पे Text Effect में, आउटलाइन में, इसके नीचे कुछ एक और ऑप्शन है। अपने को जैसे मान लो कि इसमें और कलर देखने हैं आपको, तो मोर आउटलाइन कलर्स के ऊपर क्लिक करेंगे, कलर आ जाएंगे। अब इनमें से जैसे ही किसी के ऊपर अपन क्लिक करते हैं वो कलर उसमें कन्वर्ट हो जाता है। हो गया, दोबारा सेलेक्ट कर लेते हैं। एक बार मैं दूसरा इफेक्ट लगा लेता हूँ। अब देखिए एक और ऑप्शन है इसी के अंदर आउटलाइन में, यहाँ पे देखिए नो आउटलाइन लिखा हुआ है। जैसे अपन इसके ऊपर क्लिक करेंगे, जो वर्ड के चारों तरफ जो भी आउटलाइन है, जो बॉर्डर है, वो सारा का सारा हट जाएगा। ठीक है, अपने को अगर रिमूव करना हो किसी कलर को तब ये ऑप्शन काम में आता है। नीचे आते हैं विड्थ। विड्थ में क्या है कि जो बॉर्डर है उस बॉर्डर की चौड़ाई आपको कितनी चाहिए उस हिसाब से इसके ऊपर जैसे जैसे क्लिक करेंगे वैसे वैसे इसकी चौड़ाई बढ़ती जाती है। जैसे पहले था वैसे करने के लिए दोबारा इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट होने के बाद वापस वहीं पे जाएंगे, आउटलाइन के ऊपर आएंगे, विड्थ के ऊपर आएंगे और पहले वाली जैसी पहले थी वैसी क्लिक करेंगे, उस हिसाब से उस विड्थ के ऊपर चेंज हो जाएगा। वापस आते हैं वहीं पे आउटलाइन के ऊपर आते हैं, विड्थ, अगला ऑप्शन है डैशेज। अब अगर इस आउटलाइन को अपने को डैशेज में कन्वर्ट करना हो तो अपन इनके हिसाब से वो भी कर सकते हैं। ये देखिए ये डैशेज में चेंज हो गया है। अपने को जैसे पहले था वैसे करने के लिए दोबारा इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट होने के बाद आउटलाइन के ऊपर आएंगे और वापस वहीं पे क्लिक करेंगे, ऊपर ऊपर वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, चेंज हो जाएगा। ये थी अपनी आउटलाइन। वापस आते हैं, सेलेक्ट करते हैं वर्ड को, इफेक्ट के अंदर आते हैं। ये अगला ऑप्शन है शैडो। शैडो क्या काम में आता है, अगर अपने को इसकी थोड़ी परछाई चाहिए तो जैसे जैसे इनके ऊपर ये कुछ एक ऑप्शन है, अब जैसे जैसे इनके ऊपर क्लिक करेंगे वैसे वैसे ये परछाई में कन्वर्ट होता जाएगा। देखिए इसकी परछाई नीचे की तरफ दिखाई दे रही है। चेंज कर लेते हैं, दोबारा वहीं पे आते हैं, Text Effect के ऊपर आते हैं, शैडो के ऊपर आते हैं, कोई दूसरा शैडो सेलेक्ट कर लेते हैं, वो उस दूसरे शैडो में कन्वर्ट हो जाता है। वापस आते हैं, इस शैडो को अगर हटाना हो तो क्या करेंगे, वापस वहीं पे आएंगे, शैडो के ऊपर आएंगे और ऊपर ऊपर ऑप्शन है नो शैडो, ऊपर क्लिक करेंगे, हट जाएगा शैडो। अगले ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं। अगला ऑप्शन है रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन के ऊपर क्लिक करते हैं, जैसे जैसे अपन क्लिक करते जाते हैं सेम जैसा वर्ड ऊपर है इसकी जैसे परछाई मान लेते हैं, परछाई भी नीचे की तरफ दिखाई देती है।
जैसे पानी में परछाई दिखाई दे रही हो। अब इसकी परछाई कितनी चाहिए उस हिसाब से अपने को इनको सेलेक्ट करके रिफ्लेक्शन में आके उस हिसाब से जैसे जैसे सेलेक्ट करेंगे वैसे वैसे इसका रिफ्लेक्शन दिखाई देगा। इस रिफ्लेक्शन को हटाना हो, हटाने के लिए दोबारा वहीं पे आएंगे, रिफ्लेक्शन के ऊपर आएंगे एंड नो रिफ्लेक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, इसका रिफ्लेक्शन जो है हट जाता है। आगे वाले ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं, क्लिक करते हैं, नीचे की तरफ आते हैं। अगला ऑप्शन है ग्लो। अपने को इस वर्ड के चारों तरफ ग्लो लगाना हो तो वो ग्लो लगाने के लिए काम में आता है। अब इनमें से कौन सा कलर का ग्लो लगाना हो उस हिसाब से इस ग्लो के ऊपर क्लिक करेंगे, ग्लो लग जाता है। इस ग्लो को हटाना हो तो वही प्रोसेस है, अपने इसको सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद वापस ग्लो के ऊपर आएंगे, नो ग्लो के ऊपर क्लिक करेंगे, ग्लो हट जाता है। वापस आते हैं। अब देखिए ग्लो के अंदर भी दो ऑप्शन है। मोर ग्लो में अगर इनके जो ऑप्शन दे रखे हैं इनके अलावा आपको कलर चाहिए तो इनसे यहाँ से अपन सेलेक्ट कर लेते हैं। ग्लो के और ऑप्शन चाहिए वो अपन यहाँ से अब साइज़ कितनी चाहिए ग्लो की उस हिसाब से देखिए पीछे की तरफ अब आपको उस ग्लो को धुंधला कितना करना है उस हिसाब से अपन इनको सेलेक्ट कर ले कर सकते हैं। ग्लो को हटाना हो वापस सेलेक्ट करेंगे ग्लो को, क्लिक करेंगे एंड ग्लो के ऊपर आएंगे, नो ग्लो के ऊपर क्लिक करेंगे, जैसे वर्ड पहले था वैसे का वैसे हो जाता है। अगला ऑप्शन है text highlight colour. Text highlight colour क्या काम में आता है? किसी वर्ड को या किसी पैराग्राफ को हाईलाइट करने के लिए काम में आता है। कैसे? सबसे पहले मैं एक पैराग्राफ ले लेता हूँ, कमांड लगाते हैं equal R A N D and enter कर लेते हैं। थोड़े से इन वर्ड्स को मैं छोटा कर लेता हूँ। ये अपने कुछ वर्ड्स हैं, इनमें से देखिए जो ऊपर वाली लाइन है ऑन द इंसर्ट टैब वाली, इस लाइन को अपने को हाईलाइट करना हो तो कैसे करेंगे? तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले इस लाइन को अपन सेलेक्ट कर लेंगे। लाइन सेलेक्ट हो गई है। सेलेक्ट होने के बाद अपन वापस आते हैं Text Highlight Color के ऊपर क्लिक करेंगे। देखिए ये लाइन हाईलाइट हो गई है। हटाना हो, हटाने के लिए क्या करेंगे, वापस वहीं पे जाएंगे, सेलेक्ट करेंगे और Text Highlight Color के ऊपर दोबारा क्लिक कर देंगे, हट जाता है। अब देखिए हाईलाइट करने का जो कलर है, जो अपना येलो था, अपने को डिफरेंट कलर चाहिए तो क्या करेंगे, वापस इसी को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट होने के बाद देखिए Text Highlight Color के पास में एक एरो है, इस एरो के ऊपर क्लिक करेंगे। अब इनमें से कौन सा कलर चाहिए उस हिसाब से अपन उस कलर के ऊपर क्लिक करके भी आप चेंज कर सकते हैं। हटाना हो, हटाने के वही प्रोसेस है, या तो आप इसके ऊपर क्लिक करके हटा सकते हो या फिर पास में एक एरो है, यहाँ पे नो कलर करके भी आप चेंज कर सकते हो।
अगला ऑप्शन है Font Color. Font Color का मतलब है जैसे जो हम अभी टाइप कर रहे हैं ये ब्लैक कलर में टाइप हो रहे हैं, अपने को कोई दूसरा कलर करना हो इनका तो कैसे करेंगे? तो क्या करेंगे, सबसे पहले इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट होने के बाद Font Color के ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखिए इससे पहले अपने को कौन सा कलर करना है वो कलर अपने को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट कैसे करेंगे, पास में देखिए एरो है, एरो के ऊपर क्लिक करेंगे। अब इनमें से कौन सा आपको कलर करना है उस हिसाब से उसके ऊपर क्लिक करेंगे, कलर हो जाएगा। अब देखिए इसके अलावा जो कुछ भी, अब देखिए अपने को ये तो अपने चेंज किया, अपन चाहते हैं कि आगे अपन कुछ लिखें तो वो रेड में ही हो, तो अपन क्या करेंगे, पहले तो इसको सेलेक्ट करेंगे कलर को और उसके बाद जो कुछ भी लिखेंगे वो रेड में लिखा जाएगा। वापस पहले जैसा करना हो तो वापस वहीं पे जाएंगे और ऊपर ही ऊपर देखिए ऑटोमेटिक का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद सारे के सारे ब्लैक में लिखे जाएंगे। ये ऑप्शन तो था अपना Font Color. ऊपर की तरफ आते हैं, ये है clear formatting. Clear formatting क्या काम में आता है, जो कुछ भी आप डिज़ाइंस किए अपने, जैसे हमने सबसे पहले ऊपर लिखा हुआ है वन Click Institute, इस वर्ड में कुछ एक डिज़ाइंस की, अपने को इस डिज़ाइन को पूरे को पूरे जैसे पहले था ये वर्ड वैसा करना हो, आसान शब्दों में कहें तो clear formatting सब कुछ सारा का सारा हटा देना, तो कैसे हटाएंगे, सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट होने के बाद clear formatting के ऊपर जैसे अपन क्लिक करते हैं, सबसे पहले जैसे आपका पहले वर्ड लिखा था, आपने टाइप किया था, उस जैसा हो जाता है। इसमें जैसे पहले साइज़ थी, बाय डिफ़ॉल्ट जो साइज़ होती है वैसी हो गई। ये था अपना clear formatting. इसके बाद देखिए पास में एक ऑप्शन है change Case. Change Case क्या काम में आता है ये जान लेते हैं। सबसे पहले इस वर्ड को सेलेक्ट कर लेते हैं, पास में एक एरो इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। कुछ एक ऑप्शन है जैसे sentence case, lower case, upper case, capitalize each word, toggle case. पहला सेंटेंस केस देख लेते हैं। सेंटेंस केस में क्या होता है कि जैसे लाइन का पहला वर्ड बड़ा लिखा जाएगा, उसके बाद सारे के सारे छोटे लिखे जाएंगे। बाय डिफॉल्ट अपन इसी प्रकार लिखते हैं। देखिए वन Click Institute लिखा हुआ है, इसके अंदर ओ बड़ा है, बाकी सारे के सारे वर्ड छोटे हैं। तो ये तो हो गया अपना सेंटेंस केस। अपने जैसे अपन Lowercase के ऊपर क्लिक करते हैं, जितने भी वर्ड अपने टाइप किए थे देखिए सारे के सारे स्मॉल लेटर में हो गए। पहले जो बड़ा ओ था वो भी छोटा हो गया है। वापस ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं, सेलेक्ट किया, वापस वहीं पे आए। अगला ऑप्शन है Uppercase. Uppercase में क्या होता है कि सारे के सारे वर्ड कैपिटल लेटर में हो जाएंगे। कैसे होंगे, Uppercase के ऊपर क्लिक किया, देखिए सारे के सारे Uppercase में हो गए।
आगे बढ़ते हैं, वापस आते हैं Change Case के ऊपर। अगला ऑप्शन है कैपिटलाइज ईच वर्ड। जैसे अपन इसके ऊपर क्लिक करते हैं हर वर्ड का पहला कैरेक्टर बड़ा हो जाता है। कैसे? जैसे वन में ओ बड़ा हो गया, क्लिक में सी बड़ा हो गया, इंस्टीट्यूट में आई बड़ा हो गया। ये था अपना कैपिटलाइज ईच वर्ड। आगे बढ़ते हैं, वापस वहीं पे आते हैं, Change Case के ऊपर आते हैं। अगला ऑप्शन है Toggle Case. Toggle Case पे जैसे अपन क्लिक करेंगे सारे के सारे ये उल्टा हो जाएंगे। कैसे? जैसे वन में ओ छोटा हो गया, बाकी सारे वर्ड एन ई बड़े हो गए। क्लिक में सी छोटा हो गया, बाकी सब वर्ड बड़े हो गए। इंस्टीट्यूट में आई छोटा हो गया, बाकी सारे वर्ड बड़े हो गए। अपने को जैसे पहले था वैसे करना हो तो दोबारा इसको सेलेक्ट करेंगे और वापस Change Case के ऊपर आएंगे एंड सेंटेंस केस के ऊपर क्लिक करेंगे। वर्ड ये पहले जैसे पहले थे वैसे हो जाएंगे। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि इस वीडियो के प्रति आपके कुछ सुझाव हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।